एनडीए के मजबूत घटक दल अपना दल एस के नेता आशीष पटेल आज एमएलसी का नामांकन किए। सबसे पहले आपको बधाई दे देते हैं, लेकिन हम बात smajwadi party की करते हैं। naresh uttam patel आपके बिरादरी से आते हैं। जो चर्चा है कि smajwadi party ने उनका नाम काट दिया है, जो तीन प्रत्याशियों का नामांकन होने जा रहा है उसमें naresh uttam patel नहीं है।
मैं तो सिर्फ इतना कहूंगा कि नामांकन का इंतजार कर लें और मैं तो आदरणीय नरेश उत्तम जी का बहुत सम्मान करता हूं और इतनी बात कहूंगा कि अगर जहां सम्मान न हो तो एनडीए का दरवाजा उनके लिए खुला है।
आप पहल करेंगे?
हम सभी मिलकर पहल करेंगे।
चलिए एमएलसी की बात हो गई, हम लोकसभा चुनाव की चर्चा कर लेते हैं। चर्चा है कि एनडीए अपने सहयोगी दलों को तो चुनाव लड़ा रहा है, लेकिन उनकी शर्त है कि उनका अपना सिंबल होगा। मतलब साफ है कि अपना दल इसका भी कोई कैंडिडेट चुनाव लड़ेगा तो वो bjp के सिंबल पे चुनाव लड़ेगा।
मैं समझ नहीं पाया।
भारतीय जनता पार्टी क्या ऐसा शर्त रखी है कि आपका कैंडिडेट होगा लेकिन सिंबल उनका होगा? अपना दल इसका कैंडिडेट को कोई सीट दे रहा है लेकिन चुनाव निशान कमल होगा।
देखिए, मैं बहुत स्पष्टता के साथ एक बात बता दूं, अपना दल हमेशा अपने चुनाव चिन्ह पर लड़ती है और अपने प्रत्याशियों को लड़ाती है।
सीट को लेके क्या बात हुई? कई जगह आप लोग
अभी अभी बातचीत चल रही है, जब हो जाएगा निर्णय तो आपको बता दिया जाएगा।
हमारे साथ ashish patel थे, उन्होंने कहा कि नरेश उत्तम का हम वेलकम करेंगे, स्वागत करेंगे, वो एनडीए के साथ आ जाए। साथ ही उन्होंने लोकसभा के चुनाव पे कहा कि अपना दल एस जब भी चुनाव लड़ा है अपने सिंबल पे चुनाव लड़ा है। सहयोगी शहनवाज खान के साथ रजनीश पांडे, Bharat Express, लखनऊ।